नमस्कार दोस्तों दीमी याद चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपके लिए लेकर आये हैं मतन रोगन जोश ये एक बहुती लजीज और स्वादिश्ट डिश है इसे बनाने के लिए जिस सामगरी की जरूरत है उसमें सबसे पहले एक बड़ा चमबस दिसी शीखी चार प्याज मीडियम साइच के खड़े मसाले जिसमें दो टुकडे दाल चीनी कुछ पत्तियां घर मसाले की एक बड़ी लाय ची चार लोंग और दस से बारा काली मिर्च एक बड़ा टुकड़ा अधरक 15-16 लासुनकी कली दो मेडियम साइच की हरी मिर्च इनका हम पेस्ट मनाएंगे तीन चम्मच धनिया पाउडर तीन चम्मच लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच गरम मसाला पाउडर तीन चुथाई चम्मच फल्दी एक चम्मच जीरा और एक बड़ी इलाय ची बड़ी इलाय ची को छील कर इसके दाने निकाल कर धनिये एसोरी जीरे के साथ मिक्स करकर हम इ नमक स्वादनुसार दो मेडियम साइज के टमाटर और गार्णिश के लिए भरादनिया इन सभी मसालों के इसाफ से हमने 750 ग्राम मटन लिया है इसे अच्छे से दो के साफ कर लिया कि सबसे पहले हम गी को गरम करेंगे गी गरम हो चुका है अब इस में हम अपने इखड़े मसाले डालेंगे कि अब कर दो कि साथ ही वह प्याज चौप कर लिए प्याज को हम तब तक भूनेंगे जब तक यह सुने नियुक्त हमारे प्याज बिल्कुल सुने रही हो चुके हैं और इस प्याज का यह इतना सुने रही होना बहुत जरूरी है कि तब ही ग्रेवी में वह बात आएगी जो हमें चीज़िए उसके बाद हम इसमें यह अधर को सुन और आरी मिच का पैस्ट केंड़ कर देंगे साथ ही इसमें थोड़ा सा पानी एड़ कर देंगे जिससे की लसुन जलेना इसे लगातार इहलाना जरूरी है जिससे की यह लगेना यह देखिए हमारा पेस्ट तिक चुका है और ही उपर आ गया है अब हम इसमें मटा नेड़ गए और इसमें मिलाएंगे और इसमें मिलाएंगे पूड़े देर में मटाथ पानी शोड़ देगा तब तक हम इसे चलाते रहेंगे ताकि यह लगेना यह देखिए इसको कंटेन्यू इलाते रहेंगे ताकि यह लगे ना और शितना भी मटानी का पानी है वो निकलता भी रहेगा साथ ही साथ जलता रहेगा जब लगेगे हमारा घी उपर आ गया है आप पानी नहीं है तो इसमें हम बसा लेड़ करेंगे इसमें थोड़ा सा साथ में पानी एड़ कर देंगे जिससे की मसाले जलेना और उनको सिकने के लिए ठीक रहेगा चाहिए जलता चाहिए में पानी कि कि आपको लगे पानी कम है तो थोड़ा सा और एड़ कर सकते हैं कि अब अच्छे से सिखाई हो अच्छा इसके लिए इसमें पानी एड़ करना बहुत जरूरी है कि इसे अच्छे से इलाते रहेंगे ताकि ये नीचे लगे ना है और जब तक इसका घीव पढ़ना आजाए तब तक हमें से इलाते रहेंगे और पकाते रहें देखिये देखने में कितना अच्छा लग रहा है पर यह अभी पका नहीं है फाने के लिए तैयार नहीं है अब यह देखिए अब इसमें घी उपर आ चुका है इसमें अब हम वो टमाटर जो हमने चौप कर लिया है एड़ करेंगे अब अच्छे सेला देंगे अब हम इसे तब तक हिलाते रहेंगे जब तक कि यह तामाटर अच्छे से मैश ना हो जाए अब यह देखिए अच्छे से मैश हो चुके हैं अब हम इसमें जो रोगन जोस की ज्यान है वो चीज मिलाएंगे वो एक बड़ी लाईची और जीरा जो हमने तवी पर सेक लिया है उसका पाउडर बना लिया है अब हम इसमें यह एड़ करेंगे और इसको अच्छे से हिला देंगे अब रोगन जोसके फिलेवर के लिए बड़ी लाईची के दाने और जीरा दोनों सेक्टर पीस का पाउडर बनाकर इसमें एड़ करेंगे इसी से इसका फिलेवर बनेगा अब यह देखिए अब यह हमारा मतन उस स्टेज में आ चुका है यहां से हमारे सामने दो आप्शन है पहला यह अगर हम इसे ओपन बनाना है तो हम इसमें डबल पानी एड़ करेंगे और अगर हमें इसमें जल्दी बनाना है तो यहां हम इसमें जितना हमको ग्रेही चाहिए उतना पानी एड़ करकर इसको पुकर में डालकर विशल लगा लेंगे विशला में उतनी लगानी है जितनी नॉर्मली हम लगाते हैं उससे बस एक कम लगानी है यह देखिए मैंने इसमें जितना ग्रेवी की जरुक है उतना पानी इसे में एड़ कर लिया है और इसको अच्छे से हिला लिया है अगर आपको इससे ऑपन बनाना है तो आप इसमें डबल पानी एड़ कीजिए और इसको बिल्कुल लो फेम पे पकने दीजिए यह देखिए मैंने इसे कुफकर में एड़ करके और इसमें सीटी लगा ली है और अब यह पूरी तरह से तैयार है अब हम इसमें गरम मसाला एड़ करेंगी और थोड़ा सा अरादन्या लीजिए हमारा यह बटन रोगन जोस रुमाली रोटी के साथ खाने के लिए उल्कुल तरह से तैयार है रुमाली रोटी के साथ मतन रोगन जोस का आनंद लीजिए लीजिए रचल राय प्वार जोस इंवाः